नमस्कार, मैं भाषा और इस समय NewsClick की टीम के साथ हम पहुंचे हैं पटियाला, Punjab. यहाँ पर हमारे पीछे कोठी है कैप्टन अमरिंदर सिंह की, जो Congress से पाला बदल कर पहुंचे हैं भाजपा के साथ और उनका प्रचार प्रसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं। अब सबसे बड़ा सवाल जो हम यहाँ जानना की कोशिश कर रहे हैं, लोगों से बात करने की कोशिश कर रहे हैं कि जिस तरह से कैप्टन अमरिंदर ने अपनी पाली बदली है, जिस तरह से वो भगवा रंग में रंगे हैं, क्या उसका रिस्पांस क्या है? और सबसे बड़ा सवाल कि यहाँ की जनता किस तरह से देख रही है इन चुनावों को, उनके मुद्दे क्या हैं। आइए हमारे साथ चलिए, देखते हैं, खंगालते हैं लोगों के दिलो दिमाग। कुलदीप जी, NewsClick में आपका स्वागत है। आ, पटियाला में जो चुनाव है, और सिर्फ पटियाला ही नहीं Punjab में जो चुनाव है, इसमें आपका क्या, आपको क्या लगता है? सबसे पहला सवाल, 20 को जो मतदान होगा, आपको क्या लगता है किस तरह से सरकार बन रही है?
ਦੇਖੋ, ਕਾਰਨ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਮਰਜ਼ੀ ਬਣੇ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਚਿੰਤਾ ਦਾ ਮਸਲਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ 750 ਕਿਸਾਨ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ Punjab 'ਚ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿੱਤਣ ਤੇ ਆ ਰਹੀਆਂ। ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਸ ਪੱਧਰ ਦੀ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਠੁੱਕ ਸੀ ਜਾਂ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ 'ਚ ਜਿੰਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਲੋਕ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਸੀ ਤੇ 750 ਕੁਰਬਾਨੀ ਹੋ ਗਏ, ਲਗਭਗ ਕਹਿਣਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸ਼ਹੀਦ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਭੁਲਾਤਾ ਸੀ। ਭਗਤ ਸਿੰਘ, ਰਾਜਗੁਰੂ, ਸੁਖਦੇਵ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖਦੇ ਆ। ਇਹ 750 ਸ਼ਹੀਦ ਆ ਜਿਹੜੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਆ, ਚਾਹੇ Congress ਆ, ਚਾਹੇ ਅਕਾਲੀ ਆ, ਚਾਹੇ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਪਾਰਟੀ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟ ਕਰ ਰਹੀ ਆ, ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਸਮਾਰਕ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ ਇਸ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। This is the very serious tragic situation.
जी, अभी हम पटियाला में हैं। पटियाला में यहाँ पर पटियाला को पॉलिटिकल सिनेरियो में आ, कैप्टन अमरिंदर सिंह, महाराजा अमरिंदर सिंह के आ, लिए जाना जाता रहा है। उनकी कोठी बगल ही में है। आ, अभी जिस तरह से वो चुनाव लड़ रहे हैं, जिस तरह से हॉकी उनको निशान बना है, जिसमें उनकी तस्वीर से बड़ी तस्वीर मोदी जी की है, तो क्या सीन है? क्या पटियाला से अमरिंदर जी निकलेंगे Congress को धोखा देने के बाद भी?
ਜਿਸ ਕਿਸਮ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਲਾਇੰਸ ਕੀਤਾ, Punjab ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਡਿਵੈਲਪ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ, ਇਕਨੋਮਿਕ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਆ, ਇਹ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦਾ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਬਾਰ-ਬਾਰ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦਾ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ।
बार बार बता रहे हैं कि भाई पाकिस्तान बॉर्डर है, वहां से हमला हो सकता है, हिंदू मुसलमान भी बहुत, हिंदू सिख भी हो रहा है और बाकी भी चीजें हैं।
Punjab ਤਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਬਾਰਡਰ ਸਟੇਟ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ ਆ ਵੀ ਉੱਧਰ Punjab ਤੇ ਇਹ Punjab, ਜਿਸ ਕਿਸਮ ਦਾ Punjab ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤਰਾਸਦੀਆਂ ਝੱਲੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਬਾਰਡਰ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਦੋਹਾਂ ਸਰਹੱਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਚਾਹੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਆਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ, ਚਾਹੇ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਆਏ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਇਹ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ Punjab ਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸੈਂਟਰਲ ਕੋਰ ਇਹਦਾ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਪੰਜ ਲੱਖ ਕਰਜ਼ੇ 'ਚ ਡੁੱਬਿਆ Punjab ਆ, ਖੁਦਕੁਸ਼ੀਆਂ ਕਰ ਰਿਹਾ Punjab ਆ, ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਦਾ ਆਲਮ ਬਣਿਆ Punjab ਆ, ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਮਾਡਲ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ 'ਚ ਆ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਯੂਥ ਆ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਵਾਸ ਕਰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਮੁੱਦੇ ਬਹੁਤ ਕੋਰ ਮੁੱਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਾਈਡ ਟਰੈਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਆ।
ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ सिक्योरिटी का सब पार्टियां चुनाव लड़ रही हैं यहाँ से, किसका नाम ज़्यादा है, क्या मुद्दा ज़्यादा है?
हाँ। ਮੁਰਦਾ ਵੀ ਝਾੜੂ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ੋਰ ਆ। ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਵੀ ਕੱਲ੍ਹ ਆਇਆ ਤਾਂ ਲੱਡੂਆਂ ਦਾ ਜੋਖਿਆ ਵੀ ਕੇਸਰੀਵਾਲ ਦੇ ਹੀ ਆ।
आ, आम आदमी पार्टी झाड़ू वाले।
हाँ जी, हाँ जी।
अच्छा।
ने भी एक ऐसा माहौल बना दिया कि यार कुछ नए लोग चाहिए, ये पुराने था वो तो जो स्प्लिट होके गए। देखिए, इस बार पूरे Punjab के चुनाव में मुद्दे तो शायद लगता है कि मुद्दे तो गायब ही हो गए हैं। एक दो मुद्दे हैं मेनली, एक तो Punjab को बचाओ, Punjab का विकास करो, Punjab को संभालो, और दूसरा चेहरों का मुद्दा कि कौन कौन चीफ मिनिस्टर का चेहरा है, वो मान है, बादल है या चन्नी है। तो इस बार लोगों में देखिए, एक तो किसान आंदोलन के चलते हुए भी, वैसे भी जितना यूथ जिस जैसे आगे आया था और है, उसमें एक ऐसी फीलिंग तो है यूथ में कि कुछ नया होना चाहिए, लेकिन क्या होना चाहिए उसको मुद्दों को लेकर ऐसा नहीं है, लेकिन एक अंडर करंट है कि कुछ नया होना चाहिए, कुछ चेंज होनी चाहिए, जिसके चलते हुए जैसे ही Congress ने चन्नी का फेस आगे लाए तो Punjab में दलितों में एक, मैं तो ये भी कहता हूँ कभी-कभी कि बसपा के मुकाबले चन्नी का, केवल चन्नी का फेस जो है दलितों के लिए एक बड़ा फेस बन गया। और दूसरा ये जो आम आदमी पार्टी भी जिस तरह से लास्ट 2017 में जिस तरह से उसको लास्ट दो दिनों में या इलेक्शन के चुनाव के नतीजे जब आए जो सामने आए तो उससे शायद सतर्क होते हुए इन्होंने इस बार Bhagwant Maan जो Punjab का है, Punjab का नोन चेहरा है, उसको आगे लाए हैं। तो ये दोनों ने इसके चलते हुए मुझे लगता है कि अच्छा इनिंग खेलने की कोशिश कर रहे हैं।
मेरा नाम मोहम्मद शबीर है जी, मलेरकोटले का रहने वाला हूँ।
जी।
हमारे वहाँ Congress पार्टी चल रही है और पहले भी पांच बार जीत, चार, चार मरतबा जीत चुकी है वो, अभी इंशाअल्लाह वही जीतेगी।
अच्छा, Congress से मलेरकोटला में कौन है?
रजिया सुल्ताना है।
ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੀ Punjab ਦੀ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਆ, ਚਾਹੇ Congress ਆ, ਚਾਹੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਆ, ਚਾਹੇ ਹੁਣ ਨਵੀਂ ਨਵੀਂ BJP ਬਣੀ, ਚਾਹੇ Congress ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਬਣੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਦੀ, ਇਹ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਆਈਡੀਓਲੋਜੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਆ ਜਾਂ ਤਾਂ ਧਨ ਕੁਬੇਰ ਨੇ ਜਾਂ ਇੱਧਰੋਂ ਦੂਜੇ ਪਾਸਿਓਂ ਇੱਧਰ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਜਦੋਂ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਵਾਲੀ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ Congress ਚਾਹੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ Congress ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਜਿਸ ਪੱਧਰ 'ਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਢੇ ਚਾਰ ਸਾਲ ਜਿਹਨੇ ਲੂਜ਼ ਕੀਤੇ ਆ, ਇਹਨੇ ਛੋਟੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ। ਲੋਕ ਦੋਹਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਰਿਜੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲ ਜਾ ਰਹੇ ਆ।
पटियाला में अभी क्या माहौल है, किसका नाम ज़्यादा चल रहा है?
ऐसा नहीं है मैम, एरिया के वाइज है, जिस जिस तरफ जिसका प्रेशर ज़्यादा है वहाँ पे है, बट वैसे इस इस बार आम आदमी की तरफ ज़्यादा ध्यान है लोगों का।
अच्छा, इस बार क्या लग रहा है, किसका जोर ज़्यादा है?
इस बार झाड़ू का जो जोर ज़्यादा है जी, झाड़ू को वोट देंगे जी।
क्या काम करते हैं आप?
वेल्डिंग का काम करता हूँ जी।
बिल्डिंग की काम करते हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
तो झाड़ू के आने से आपको क्या लगता है, क्या फ़ायदा होगा?
क्यों, बंदा अच्छा है जी, ठीक है, काम करेगा, लगता है सौ परसेंट काम करेगा जी।
कैप्टन अमरिंदर सिंह का बहुत मतलब घर ही है, महल है यहाँ पे, तो क्या आपको लगता है इस बार वो चुनाव हारेंगे?
कह नहीं सकते, बाकी हम तो <laughs> कह रहे हैं आपको भी आम आदमी का ज़्यादा जोर है, बाकी कोई ये नहीं है कि हार जाएंगे, उनका भी वोट बैंक तो है ही है।
उनका वोट बैंक क्या है? वो भाजपा के साथ गए, ये उनके लिए अच्छी बात रही या खराब बात रही?
मेरे हिसाब से तो ख़राब बात ही है।
आ, एक आखिरी और आ, सीधा सवाल, आपके हिसाब से आज Punjab में सरकार किसकी बन रही है या बन सकती है?
देखो, मैं इन दिनों में हमने ना किसान कन्वेंशंस की हैं अपने, जहाँ क्रांतिकारी किसान यूनियन पटियाला, पातड़ा, बटाला, फिरोजपुर, मानसा, फतेहगढ़ साहब, वहाँ से लोगों से जो मैंने इनपुट लिया है, लोगों से इनपुट लेने के लिए मुझे ऐसा लगा कि अंडर करंट एक ऐसा चल रहा है कि बीजे ये आम आदमी पार्टी और Congress के अंदर एक कंपटीशन है। उसके लिए मुझे लगता है कि चन्नी के आने के बाद, प्रोजेक्ट होने के बाद Congress को थोड़ा बल मिला है। आम आदमी पार्टी किसान आंदोलन ने एक माहौल बनाया है जिसको नौजवान लोगों ने पकड़ा और यूथ ये चाह रहा है, और खासकर Punjab के लोग भी जो ट्रेडिशनल अकाली Congress, अकाली Congress, उससे ऊपर शायद आम आदमी पार्टी की तरफ से देख रहे हैं। बेशक उनको नहीं पता कि दिल्ली में केजरीवाल ने या उसकी सरकार ने क्या किया है, कितना किया है, लेकिन Punjab में लोगों में एक इस तरह का सोच है। वो चन्नी का चेंज चेंज हुआ चेहरा आम आदमी पार्टी एक नए रूप में देख रहे हैं, तो उस तरफ लोग मुझे लगता है।